दोस्तों, बिहार सचिवालय परीक्षा संबंधित जितने भी सीरियस स्टूडेंट हैं, सभी सीरियस स्टूडेंट के लिए वीडियो बहुत ही ज़रूरी है। आप सभी मिशन मोड में तैयारी कर रहे हैं और हर हाल में चाहते हैं पीटी परीक्षा में रिजल्ट, इसके बाद फाइनल सिलेक्शन। अगर आप थोड़ा बहुत भी लापरवाही करते हैं, अपनी ओर से कोई भी गलती करते हैं तो फाइनल सिलेक्शन से आप वंचित हो सकते हैं। तो चलिए फटाफट एक नोटिस देखिए। और जितने भी सीरियस स्टूडेंट है, सीरियस स्टूडेंट की बात करें तो लगभग एक लाख ऐसे छात्र हैं जो रेगुलर रूप से तैयारी कर रहे हैं। बाकी छात्रों का एडमिट कार्ड जारी किया गया है, परीक्षा देंगे और उसे कुछ खास मतलब नहीं है परीक्षा से, कुछ खास फर्क नहीं पड़ने वाला है परीक्षा में क्या हो रहा है, कैसे परीक्षा होगी, इन सभी बातों से। और जो मेन छात्र है जो तैयारी कर रहे हैं रेगुलर रूप से, उसे इफेक्ट पड़ने वाला है। तो चलिए फटाफट एक नोटिस देखिए, फिर आपको सारा कुछ क्लियर होने वाला है। और दोस्तों, आप लोगों की ओर से कमेंट करके ये पूछा जा रहा है कि बिहार सचिवालय परीक्षा संबंधित इंपॉर्टेंट पीडीएफ जो परीक्षा में पूछे जाएंगे, जहां से क्वेश्चन कहां से डाउनलोड करना है। दोस्तों, बिहार सचिवालय परीक्षा संबंधित बहुत सारा पीडीएफ आप सभी टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में। टेलीग्राम पर आपको Success Planet लिखकर सर्च करना है, इस तरह से चैनल आ जाएगा, नीचे में ज्वाइन का बटन दिया हुआ है, आप सभी ज्वाइन करके सब्सक्राइब कर लीजिए। और यहाँ पर आप देखिएगा तो बहुत सारा इंपॉर्टेंट पीडीएफ है। ये सब दोस्तों ऐसे ही पीडीएफ है जो परीक्षा में सीधा सीधा पूछा जाएगा। बिहार SSC पुस्तक एवं राइटर से टॉपिक से रिलेटेड हर बार तीन से चार क्वेश्चन तक पूछा जाता है। पंचायती राज एक ऐसा टॉपिक है जिससे सात सात क्वेश्चन तक बिहार SSC में पूछ दिया जाता है। तो पंचायती राज ये सब टॉपिक बहुत पहले ही आप लोगों को सेंड किए हैं। यहाँ पर आप देखिएगा पिन किया हुआ है, इन सभी टॉपिक को आप जाइए पीडीएफ डाउनलोड करके अच्छे तरीके से रिवीजन कर लीजिए, पढ़ लीजिए। और बहुत सारा आप लोगों को रोज़ छः से सात दस टॉपिक तक इंपॉर्टेंट मिलने वाला है परीक्षा तक, तो रोज़ आप लोगों को मिलेगा। और पहले से भी बहुत सारा पीडीएफ सेंड किया हुआ है, तो आप स्क्रॉल करके देख लीजिएगा, पहले का भी टॉपिक डाउनलोड करके इसको अच्छे तरीके से पढ़ लीजिएगा। तो टेलीग्राम पर आपको Success Planet लिख कर सर्च करना है, चैनल आ जाएगा, सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर नोटिस की, जो कि परीक्षा संबंधित सभी परीक्षार्थियों के लिए ज़रूरी है। यहाँ पर देखिएगा दोस्तों, सारा कुछ आपको समझ में आने वाला है। चलिए पहले यहाँ पर आप देखिएगा, यहाँ पर देखिएगा काउंसलिंग हेतु आमंत्रित अभ्यर्थियों की कुल संख्या चौदह हज़ार चार सौ दस है, जिसमें यहाँ पर देखिएगा शैक्षणिक योग्यता अन्य कारणों से अट्ठाईस अभ्यर्थी अयोग्य पाया गया था और मूल प्रमाण पत्र ये सब चीज़ें नहीं देने के कारण से चार ऐसे अभ्यर्थी थे। इसके बाद देखिएगा लिंग जेंडर परिवर्तन के कारण, अब आप में से बहुत सारे छात्रों का ये कमेंट रहता है कि मेरा डेट ऑफ बर्थ गलत हो गया है या फिर कैटेगरी मिसमैच है, तो मेरे साथ क्या होगा। तो दोस्तों, अगर आपका कैटेगरी मिसमैच है तो आपको जनरल कैटेगरी में रखा जाएगा। अगर आप गलत कैटेगरी फिलअप किए हैं तो आरक्षण का लाभ आपको नहीं मिलने वाला है। तो यहाँ पर इन्हीं सब चीज़ों के बारे में है। और सबसे मेन जो चीज़ है बायोमेट्रिक मिसमैच। अब आपको ये लग रहा होगा कि इससे हमें क्या मतलब है, हमें तो अभी पीटी परीक्षा देना है, एग्जाम देना है। तो दोस्तों यहाँ पर सारा कुछ मतलब है, आप लोगों को बताने वाले हैं, फिर आपको सारा कुछ क्लियर होगा।
कैटेगरी मिसमैच के कारण से देखिएगा तो दो सौ बाईस अभ्यर्थी छठे हैं। ये सिर्फ कैटेगरी मिसमैच के कारण से नहीं छठे हैं, कैटेगरी मिसमैच था, बीसी के जगह पर ईबीसी या फिर ईबीसी की जगह पर बीसी फिलअप हुआ था, तो उस कंडीशन में देखिएगा परिवर्तन के कारण प्रारंभिक परीक्षा में सामान्य श्रेणी के कटऑफ, तो जो कैटेगरी मिसमैच करते हैं उसको जनरल कैटेगरी में रखा जाता है। अब आपको जनरल कैटेगरी के अनुसार ही पीटी परीक्षा, मेंस परीक्षा सभी में पास होना है। अगर पीटी परीक्षा में जनरल कैटेगरी के बराबर मार्क्स है तो सिलेक्शन हो जाएगा, नहीं है तो आपको छांट दिया जाएगा। तो ऐसे दो सौ बाईस अभ्यर्थी छठे हैं। तो यहाँ से आपको ये भी क्लियर हो गया कैटेगरी मिसमैच है तो आपको कुछ खास इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है। इसके बाद देखिएगा पोस्ट के कारण सत्रह सौ अठहत्तर अभ्यर्थी है। इसके बाद है काउंसलिंग में अनुपस्थित या बायोमेट्रिक मिसमैच वाले अभ्यर्थियों की संख्या एक हज़ार अड़तालीस है। अभी दोस्तों आप सभी पीटी परीक्षा देने जाइएगा, तो पीटी परीक्षा में इस बार क्या हो रहा है कि बायोमेट्रिक तो लिया ही जाएगा, उसके साथ आंख यानी रेटिना का भी आयरिस कैप्चर भी किया जाएगा। आप देख सकते हैं कितनी सारी प्रक्रियाओं को अपनाया जा रहा है। और अगर इसमें आपको मिसमैच होगा तो सीधे आपको बाहर का रास्ता देखना पड़ेगा। और इसमें क्या होंगे कि फर्जी जो छात्र रहेंगे तो कोई भी किसी का भी सिलेक्शन नहीं होने वाला है, क्योंकि बायोमेट्रिक ये सब चीज़ें मैच नहीं होगा। और उसमें क्या होता है कि कुछ अन्य कारणों से जेन्युइन कैंडिडेट भी आ जाते हैं। तो इस बार क्या हुआ है, बिहार SSC इंटर लेवल में भी कुछ छात्रों का ये आरोप है कि हम सही स्टूडेंट हैं, कोर्ट केस ये सब चीज़ें भी हुआ है। अब आपके साथ कहाँ पर दिक्कत होने वाला है तो इसके बारे में आप लोगों को बताने वाले हैं। यहाँ पर आप देखिएगा दोस्तों एडमिट कार्ड का जो इंस्ट्रक्शन है यानी निर्देश है, एडमिट कार्ड के निर्देश को अगर आप देखिएगा तो निर्देश में स्पष्ट दिया हुआ है कि इस बार जो है बायोमेट्रिक ये सब चीज़ें भी लिया जाएगा। और दोस्तों यहाँ से आप सभी इस निर्देश को देखिए, आठवें नंबर पॉइंट में अभ्यर्थियों को उपस्थिति पत्रक यानी अटेंडेंस शीट पर सिग्नेचर करना पड़ेगा और अटेंडेंस शीट पर बाएं हाथ के अंगूठे का निशान भी लगाना पड़ेगा। अब जो सबसे मेन है इस बारहवें नंबर पॉइंट में, इसमें है दोस्तों परीक्षा में बायोमेट्रिक आयरिस का उपयोग किया जा सकता है, जिसमें आपका फोटो अंगूठे का निशान लिया जाएगा एवं आयरिस कैप्चर किया जाएगा। जब आप आधार कार्ड बनाने जाते हैं तो उस समय बायोमेट्रिक यानी अंगूठे के निशान के साथ साथ आंख का आयरिस का भी कैप्चर किया जाता है। उसी तरह से इस परीक्षा में भी होने वाला है। सबसे जो मेन है दोस्तों यही है। और अगर आप थोड़ा बहुत भी लापरवाही करते हैं तो सिलेक्शन से वंचित हो सकता है। ऐसा क्यों दोस्तों, तो यहाँ से आपको सारा कुछ समझ में आने वाला है। यहाँ पर आप देखिएगा ये बिहार SSC का एडमिट कार्ड है, इसी तरह से एडमिट कार्ड जारी किया गया। आप सभी का एडमिट कार्ड भी सेम इसी फॉर्मेट में है सारा कुछ। अब आप इस एडमिट कार्ड के नीचे में देखिएगा तो यहाँ पर एक क्यूआर कोड है। अब दोस्तों क्यूआर कोड में क्या हो रहा है कि एडमिट कार्ड जो जारी किया गया बारह दिसंबर को, आप सभी बारह तारीख को, तेरह तारीख को और आज भी डाउनलोड किए होंगे। और जब आप इस क्यूआर कोड को स्कैन कीजिएगा तो यहाँ पर क्या हो रहा है, किसी दूसरे थर्ड पर्सन का डिटेल्स आ रहा है। अब इससे आपको दिक्कत क्या होने वाला है सारा कुछ आप लोगों को बताने वाले हैं। और इसके बारे में दोस्तों आज ही आप लोगों को वीडियो के माध्यम से बताए थे कि परीक्षा में कैसे क्या हो रहा है, क्यूआर कोड गलत आ रहा है। तो इस इन सभी बातों पर आयोग की ओर से संज्ञान लिया गया और जो आपका प्रॉब्लम था उसका सॉल्यूशन हो गया है। अब इस सॉल्यूशन से ही मतलब नहीं है, आपको एडमिट कार्ड फिर से डाउनलोड करना पड़ेगा। तो क्यों डाउनलोड करना पड़ेगा, सभी चीज़ों को लेकर आपको बताने वाले हैं। तो हम आप लोगों को हमेशा सही जानकारी देते हैं और आप सभी देख सकते हैं। इसके बारे में आप लोगों को आज दोपहर में ही बताए थे कि यहाँ पर एडमिट कार्ड में ये त्रुटि है और इसमें सुधार होना चाहिए। तो फाइनली सुधार हो गया और छात्र हित में जो भी मुद्दा होता है हम आप सभी को बताते हैं और छात्र हित से संबंधित जो भी चीज़ें होता है उसको लेकर वीडियो बनाते हैं। यहाँ पर आप देखिएगा तो अब आपको नया एडमिट कार्ड इसलिए दोस्तों डाउनलोड करना है कि यहाँ पर जो क्यूआर कोड है इसमें पहले से जो डिटेल्स है इस डिटेल्स में किसी प्रकार का कोई बदलाव नहीं होने वाला है। रोल नंबर सब कुछ सेम ही रहेगा, लेकिन क्यूआर कोड पहले पुराना वाला जो है पुराना ही रहेगा। तो आप सभी को न्यू एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेना है। न्यू एडमिट कार्ड इसलिए ज़रूरी है कि जब आप एग्जाम देने जाइएगा तो वहाँ पर बायोमेट्रिक ये सब चीज़ें लिया जाएगा। तो हो सकता है जो बायोमेट्रिक वाले स्टाफ रहेंगे रोल नंबर के बदले हो सकता है कि यहाँ पर क्यूआर कोड स्कैन करके ही बायोमेट्रिक ये सब चीज़ें करवाएगा। अब इन सभी चीज़ों से लिया जाएगा तो जो आपका पहले का एडमिट कार्ड रहेगा उसमें किसी और का डिटेल्स रहेगा, आपका अंगूठे का निशान सारा कुछ उसके रोल नंबर में चला जाएगा, फिर मिसमैच हो जाएगा। और अभी आप यहाँ पर देखिए कि मिसमैच के कारण से कितने छात्र, कितने सारे छात्र अयोग्य हुए हैं। इसमें से ज़्यादातर चीटिंग वाले कैंडिडेट ही है, लेकिन यहाँ पर हो सकता है कुछ जैनून के साथ ऐसा इशू हो जाए तो फिर आप सिलेक्शन से वंचित हो जाइएगा। तो यहाँ से आपको सारा कुछ समझ में आ गया। और क्यूआर कोड बहुत ज़रूरी है। क्यूआर कोड में देखिएगा जब मेंस का रिजल्ट का मार्क्स ये सब दिया जाता है तो उसमें भी क्यूआर कोड ही रहता है। नीचे में देखिएगा यहाँ भी है। और इस क्यूआर कोड को स्कैन करने पर आपको अपना marks, date of birth, roll number ये सब सारा कुछ दिखता है। और साथ ही आपको क्वेश्चन पेपर इन सभी चीज़ों पर भी देखने को मिलेगा, तो बहुत ज़रूरी है। तो आप सभी को क्या करना है दोस्तों, नया एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लीजिए और नया एडमिट कार्ड प्रिंट करके लेकर के जाना है। जो पुराना एडमिट कार्ड आपके मोबाइल में है उसको आप उस पीडीएफ को डिलीट कर दीजिए। नया फिर से आपको बिहार SSC के साइट से एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है। अब जो ये प्रॉब्लम था उसका सॉल्यूशन हो गया, सभी में क्यूआर कोड, अब आपका ही डिटेल्स आएगा। नया एडमिट कार्ड का प्रिंट लेकर के आप सभी को जाना है। और अगर आप ये गलती कर दीजिएगा तो फिर आपको फाइनल सिलेक्शन के समय पता चलेगा कि यहाँ पर हमसे गलती हो गया था, हम इन सभी चीज़ों को नहीं माने, इसलिए मैं सिलेक्शन से वंचित हो गया। तो इन सभी चीज़ों के बारे में आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया और आप सभी को टेलीग्राम से भी जुड़ जाना है। बाकी बिहार SSC की मेंस भी परीक्षा एक महीने में होने जा रही है, इसका रिजल्ट एक महीने में आ जाएगा। अगले महीने जनवरी लास्ट में रिजल्ट दिया जाएगा। रिजल्ट आने के बाद एक डेढ़ महीने में मेंस एग्जाम लिया जाएगा। और जो कैलेंडर है दोस्तों, ये सारा कुछ फॉलो होने वाला है। छब्बीस सत्ताईस नवंबर का जो डेट रखा गया था ये अब तेईस चौबीस को परीक्षा होने जा रही है। बाकी रिजल्ट, मेंस एग्जाम का डेट सब कुछ सेम ही रहने वाला है। जब कैलेंडर जारी किया गया था उसी समय आप लोगों को बताए थे ये कैलेंडर हंड्रेड परसेंट फॉलो होने वाला है। तो सारा कुछ आप देख लिए। और आप सभी टेलीग्राम से ज़रूर जुड़ जाइए। टेलीग्राम पर जा कर के जो भी सचिवालय परीक्षा संबंधित इंपॉर्टेंट पीडीएफ सेंड करने वाले हैं इन सभी को डाउनलोड करके अच्छे तरीके से आप सभी कंप्लीट कर लीजिए।